नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और बात करेंगे HCL Infosystem के बारे में। स्टॉक ने आपको आज 5.77% की गिरावट दिखाई और स्टॉक का जो प्राइस है वो सेवनटीन रुपी फिफ्टीन पैसे पे आगे रुका है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोगों की क्वेरीज है कि पहले इन्वेस्टमेंट करी थी, एवरेज करें या फिर यहाँ पर फ्रेश बाइंग करें, अच्छा मौका हो सकता है, तो वो चीज़ों को डिस्कस करेंगे। पिछले एक मंथ में 3.31% के रिटर्न है, सिक्स मंथ में नेगेटिव 3% के रिटर्न है। तकरीबन पिछले पाँच साल की बात करें तो 63% के नेगेटिव रिटर्न स्टॉक ने आपको निकाल दिए निकाल के दिए हैं। मैक्स चार्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रेड में है, तो कभी भी किसी भी स्टॉक में अगर इन्वेस्टमेंट करनी है आपने तो उसका जो थंब रूल है वो यही होना चाहिए कि उनका जो मैक्स चार्ट है वो कभी भी रेड में ना हो। तो यहाँ पर आपको रेड में देखने के लिए मिल रहा है। जो स्टॉक ने हाई बनाया था वो तकरीबन तकरीबन 274% का बनाया था 2007 में, उसके बाद से स्टॉक में गिरावट आने के लिए मिली है। तो यहाँ पर बात करते हैं कि कंपनी ने क्या यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का मौका दिया है। तो मैं आपको बता दूं कि पर्सनली मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ख़राब लग रही हैं। सबसे पहले बुक वैल्यू कंपनी की नेगेटिव में है, जो इसने लो बनाया था ग्यारह रुपये का और इकतीस रुपये का इसने हाई बनाया था। फेस वैल्यू कंपनी की दो है। क्वार्टर सेल की बात करें तो सिक्सटी एट परसेंट कम हुई है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, ये एक ड्रॉबैक है। डेट की बात करें तो चार सौ चौदह करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है, जबकि कंपनी की मार्केट कैप ही पाँच सौ छियासठ करोड़ की है। सेल्स की बात करें तो सिक्सटी नाइन करोड़ की हुई है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फाइव पे चला हुआ है। प्रॉफिट क्वार्टर प्रॉफिट की बात करें तो 51% है, प्रमोटर होल्डिंग 62% है। ये एक अच्छा साइन है कि कोई भी शेयर प्लेज नहीं है और होल्डिंग भी उनकी अच्छी खासी है, लेकिन कैश फ्लो भी कंपनी का काफ़ी ज़्यादा कम है। प्रॉफिट ग्रोथ 61% हुआ है, लेकिन जो सेल्स है वो कंपनी की कम हुई है। पिछले तीन साल की कंपेयर करें तो मात्र 73.8, वो भी नेगेटिव में। तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा कंपनी के लिए। नेट कैश फ्लो कंपनी के पास नहीं है। कंपनी के एसेट्स भी चार सौ इक्यानवे करोड़ के हैं। ईपीएस कंपनी शेयर के पीछे मात्र 74 पैसे कमा रही है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ड्रॉबैक्स हैं शेयर में, तो ये इसके एक नीचे लेके आने के लिए काफ़ी हैं। उसके बाद अगर यहाँ पर बात करते हैं कंपनी की सेल्स की, तो देखिए आप कंपनी की सेल्स लगातार कम हो रही हैं। जून 2019 में कंपनी की सेल 577 करोड़ थी, जो कि अब मात्र 14 करोड़ रह चुकी है। आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं। उसके बाद अगर अदर इनकम की बात करें तो 10 करोड़ है, जो कि पहले यहाँ पर 26 करोड़ थी जून दो हज़ार नाइन दो हज़ार उन्नीस में। उसके बाद से भी यहाँ पर गिरावट देखने के लिए मिली है। तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी 22 करोड़ के लॉस में है, जो कि पिछले क्वार्टर में मात्र 7 करोड़ के लॉस में थी। उससे पहले कंपनी 13 करोड़ के प्रॉफिट में भी आई थी। तो रिजल्ट हमारे सामने है। यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो आज से एक साल पहले कंपनी का जो प्रॉफिट है वो यहाँ पर 353 करोड़ था, जो कि अब 70 करोड़ से भी कम है। जून 2011 में कंपनी 11,427 करोड़ कमा रही थी, जो कि अब मात्र 70 करोड़ कमा रही है। तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं कि स्टॉक के फंडामेंटल कितने ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं। ऐसे में अगर आप यहाँ पर बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका पैसा काफ़ी टाइम के लिए ब्लॉक हो सकता है। पेनी स्टॉक सोच के यहाँ पर थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट करना फिर भी आ, ठीक रहेगा, लेकिन मेरे हिसाब से वो भी रिस्की है, तो ऐसे स्टॉक से बच के रहिए, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर पैसा लगाया हुआ है अगर आप उसे एवरेज करने की कोशिश करेंगे तो आप यहाँ पर एक अच्छा खासा अमाउंट फंसा देंगे। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको अच्छी एडवाइस दें, आपकी हेल्प करें। अभी के लिए इतना ही।